BT News Bihar, मैं हूं आपके साथ रवि मेहता। इस वक्त हमारी मौजूदगी है चिल्हाई पंचायत में। यह बेगूसराय के तेघरा प्रखंड में पड़ता है और यहाँ एक अजीबोगरीब prem prasang देखने को मिला है। एक व्यक्ति हैं जो उन, इनकी शादी पहले से पूर्व में हो चुकी थी, तीन बच्चे भी हैं। वो बेंगलोर में काम करते थे और वहाँ से एक लड़की को साथ में लेके आए हैं। इनका कहना है कि इन्होंने शादी की, उन, उनसे भी किया है और गांव में आने के बाद काफ़ी कौतूहल बना हुआ है। लोग वापोह की स्थिति में है कि अब आगे क्या होगा। इनके परिजन हैं और भी लोग हैं, इनके बच्चे भी यहाँ मौजूद हैं, वह व्यक्ति भी मौजूद है। इनसे भी मैं बात करूंगा और जानने का प्रयास करूंगा आखिर पूरा मामला क्या है। वह अपने जुबानी ही आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले क्या नाम हुआ आपका?
संतोष ठाकुर।
संतोष जी, क्या मामला है पूरा बताइए।
मामला क्या, हम शादी कर रखे हैं इससे।
अच्छा, शादी आप इनसे किए हैं ना? ये आपकी पहली पत्नी है और इसके बाद इनसे भी आप शादी कर लिए?
हाँ हाँ हाँ।
कोर्ट में किए हैं क्या?
नहीं, मंदिर में।
मंदिर में किए हैं।
हाँ।
अच्छा, तो जो पहले वाली पत्नी है फिर इनसे पूछे थे?
उनको भी हम देखना नहीं माल मालूम हम बोल दिए हम शादी कर रहे हैं।
इनसे नहीं पूछे थे? अच्छा, वहाँ से बोले थे फ़ोन पे, तो वो पत्नी क्या बोले?
हाँ सभी को पता कुछ नहीं बोले।
वो बोली थी कि शादी करना है कि नहीं करना?
गाली गाल नहीं नहीं गाली गंजन किया नहीं।
वो राजी नहीं थी, तो फिर आपने शादी कैसे कर लिया?
कर लिए मार खिलाया इसीलिए शादी कर लिए।
मार खिलाया?
हाँ बेंगलोर में।
कहाँ पे? आपको पीटा गया?
हाँ।
क्यों पीटा गया?
क्यों इससे हम साथ में रहते थे हम इसीलिए।
अच्छा, इनसे आपका एक संबंध था इसलिए आपको पीटा गया वहाँ पे, तो जान बचाने के लिए आपने शादी कर लिया।
हाँ। हाँ ऐसे शादी हम पहले भी कर चुके थे लेकिन हम इसको ये बोला हम नहीं जाएंगे। लेकिन जब ये मेरे को मारा मारा पीटा तब ये भी तैयार हो गया चलो जब इतना हो ही गया तो जो होगा देखा जाएगा।
जो होगा देखा जाएगा। प्रेम में जान देने वाले लोग आपने बहुत सारे देखे होंगे, उसी की बानगी आपको देखने को मिल रही है। अपनी जान बचाने के चक्कर में इन्होंने दूसरी शादी की है। थोड़ा सा आप अपना नाम बताइए तो क्या नाम हुआ?
पूजा जनाला।
पूजा?
जनाला।
कहाँ घर हुआ आपका?
नेपाल।
नेपाल में घर हुआ। तो बेंगलोर में क्या कर रहे थे आप?
काम करते हैं।
बेंगलोर में काम कर रहे थे। कितना उम्र होगा आपका?
मेरा एटीन।
ये तीन साल हो गया है। अच्छा, मुझे ये बताइए, पढ़े लिखे हैं आप?
नहीं।
नहीं पढ़े लिखे हैं। तो अपने आपके मम्मी पापा को पता है?
हाँ पता है सबको।
सबको पता है कि आपने शादी किया है।
हाँ।
अच्छा, आपको ये पता था कि जो जिनसे आप शादी कर रहे हैं उनकी पत्नी भी है, पहले शादी हो गया है?
हाँ पता था सब।
पता था।
हम्म,
फिर आपने क्यों किया?
प्यार करके।
अच्छा, प्यार करते थे। आपको इतना पता था कि तीन तीन बच्चे हैं इनके, इनका ज़िंदगी, फिर इनके ज़िंदगी का क्या होगा, ये सोचे थे कभी?
हाँ सब कुछ पता था मुझे।
तो साथ में रहना है, दोनों आदमी साथ में रह पाइएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ। हाँ। नहीं है।
मुझे ये बताइए कि कहाँ और कैसे मुलाकात हुई इनसे?
बेंगलोर में वही साथ में काम करते थे।
थोड़ा आप आगे जाइए तो। अच्छा, वहीं पर पहली मुलाकात हुई।
हाँ।
आ, मुझ चलिए इनकी एक पत्नी है पहली वाली, आ, उनके दो बच्चे हैं, इनसे भी मैं बात करने का प्रयास करूंगा। तीन बच्चे हैं, एक ल-, एक बड़ी लड़की है और दो छोटे छोटे बच्चे। पहले मैं इनकी मम्मी से बात करता हूं, फिर मैं बच्चों से बात करूंगा और ग्रामीणों से भी बात करने का प्रयास करूंगा कि इनका क्या आ-, आगे का प्लान होने वाला है, यह क्या सोचते हैं, इस फैमिली को कैसे सेटल करना है, इनको एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं करेंगे, क्योंकि समाज में जो रूढ़िवादी, अ, हमारा विचारधारा है उससे इनको टकराना होगा। ऐसा पहले हम इनसे मिलते हैं। आपका क्या नाम हुआ?
किरण देवी।
किरण देवी। मुझे ये बताइए, ये जब शादी कर रहे थे तो आपको बताए थे?
नहीं,
नहीं बताए थे। ये तो बोल रहे फ़ोन किए थे हम
पहले से हम जानते तो उसको गाली करते कि जे नहीं इसे ये काम नहीं कीजिएगा, छोड़ दीजिए छोड़ दीजिए, लेकिन हमार बात ही कभी नहीं माने।
बात।
बोल बोलते हम नहीं करते हैं ये काम, कभी सच्चा हाल नहीं बताए हमको।
अच्छा, ये नहीं बताए।
फ़ोन भी नहीं करते तो हमको पता है कि लड़की के संग रहता है, इसीलिए फ़ोन नहीं रुपया नहीं भेजता है।
कितने दिनों से ये कम प्रसंग चल रहा था? कितने दिनों से आपको लगा कि ये कहीं और किसी से प्यार कर रहे हैं? पता नहीं था आपको? कुछ नहीं बताते थे। कितने दिन से, कितने दिन से घर नहीं आ रहे थे?
नहीं,
घर आते थे बराबर?
लॉकडाउन में जे थे
अच्छा, लॉकडाउन में ही थे, लॉकडाउन के बाद गए हैं। आ, पैसा वैसा सब प्रॉपर भेजते थे?
पहले पैसा भेजते थे
इधर से पैसा नहीं भेजते हैं। तो अब क्या इनको रखेंगे साथ में?
उधर से।
इस लड़की को आ, आपके हस्बैंड शादी करके आए हैं, इनको आप रखेंगे साथ में?
हम तो रखना नहीं चाहते हैं, एक और एक घर में दो कैसे रहेंगे।
स-, इन आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं ना?
नहीं, हमको बर्दाश्त नहीं होता है।
छोटा छोटा बउआ है, तीन तीन बच्चे हैं, है ना? अच्छा, आपका घर कहाँ हुआ?
बड़ी बलिया पोखरिया।
पोखरिया में, बलिया, बलिया में, बड़ी बलिया।
हम्म, बड़ी बड़ी बलिया पोखरिया।
आपके पिताजी मम्मी को पता है ये घटना हुआ आपके साथ?
पिताजी आए हैं।
आए हुए हैं। ठीक है, इनके पिताजी से ही मैं बात करने का प्रयास करूंगा। और एक बात को आप समझने का प्रयास कीजिए, यदि इस प्रसंग में, इस पूरी परिघटना में यदि कोई सबसे अधिक पीड़ित हुआ है तो वह यह, अ, महिला है। इसके साथ बहुत बड़ी दुर्घटना हुई है। उनके चेहरे पे आप देख सकते हैं, उस दुख को आप समझ सकते हैं कि हस्बैंड, इनके हस्बैंड ने कोई और, एक और शादी करके घर में, अ, ला के रख दिए हैं। बच्चा है छोटा छोटा, मैं इनसे थोड़ा सा पूछा, क्या बाबू क्या नाम है तेरा?
अंजलि।
अंजलि। पढ़ती है, किस क्लास में पढ़ती है?
दूसरा दूसरा।
हाँ, दूसरा में पढ़ती है। इन बच्चों से क्या पूछा जाए, ये अभी बच्चे हैं, इनको पता नहीं कि ये क्या घटना हो रही है, क्या चल रहा है। ये सिर्फ इसलिए उदास हैं कि इनकी मम्मी, इनके घर वाले उदास हैं और सोच रहे हैं कि आगे क्या होने वाला है। जो छोटे-छोटे बच्चे हैं, इनको आप देखिए कितना मासूम चेहरा है और इनके साथ, इनके परिवार के साथ जो घटना हुई है वह कहीं ना कहीं हिला देने वाली है। लड़का के कौन है? ये है। क्या नाम हुआ आपका?
रमिया देवी।
तो क्या कभी ऐसा आपको लगा कि दोबारा दूसरा शादी करके चलाएगा ये?
नहीं नहीं लग
नहीं लगा। तो अब आप क्या चाहते हैं, क्या करेंगे आप?
हमें की करबै बाबू? हमें तऽ इएह ने कहबै जे अपना लोग लड़का लए कऽ रे।
आपका क्या इरादा है, आप क्या चाहते हैं? दो पोता हो गया, बढ़िया बात ना है, घर में काम करने वाला ज्यादा आदमी हो गया।
नहि हमें कहै छियै ओकरा की बाबू बढ़िआँ ई बचबे नहि करतै तऽ काम करिके की फायदा होतै?
ये तो ये तो ये तो बचे रहेगी, क्या कोई दिक्कत है क्या?
पुछथिन अगर कहतै जे हँ हम रखबै हम रहबै तऽ रहौ
नहीं, सब कुछ इनके ऊपर डिपेंडेंट है।
हँ सब किछु एकरे हँ रहतै।
यदि ये चाहेगी तो हाँ, नहीं चाहेगी तब
अहाँ आब आब ई जानतै नहि चाहतै तऽ ई जानै आ नहि तैयो इएह जानै।
दुख में दुख में सुख में इनके साथ सबको रहना होता है।
दोनो बात हँ दुखोमे सुखमे ई जानतै।
ये आपके दुख में रहते हैं। तो ये जो आपत्ति आई है, है ना, कहीं ना कहीं किसी को समझ नहीं आ रहा है कि ये क्या करना चाहिए। माता जी बोल रही हैं, लड़का के माता जी हैं, बोल रही है कि यदि पहली वाली जो बहू है वह जो चाहेगी वही सर्वमान्य होगा, इनके ऊपर फेंका जा रहा है। आप क्या चाहते हैं, एक बार फिर से बताइए तो। थोड़ा सा आप इधर से आइए तो। आप क्या चाहते हैं, बैठ के आप क्या चाहते हैं? आप उनको रखना चाह रहे हैं?
नहीं।
नहीं रखना चाह रहे हैं, फिर ये लड़की कहाँ जाएगी? हम्म? आपका क्या चाह आपका क्या चाहता, आप चाहते क्या ये बताइए खुल के। वो तो बोल रही है कि यहाँ रहना है, है ना, आपके हस्बैंड भी रखने के लिए तैयार हैं। माता जी बोल रही है कि जो आप चाहिएगा, जो आप कहिएगा वही होगा। आप क्या चाहते हैं?
हम चाहते हैं नहीं रखने के लिए मानबे नहीं करते हैं तो हम क्या करेंगे?
अच्छा, ये नहीं मान रहे हैं, कोई नहीं मान रहा है। चलिए, वो तो वक्त के साथ जब <clears throat> समय बीतेगा तो क्या अच्छा क्या बुरा समझ में आएगा, फिर आगे की बात होगी। थोड़ा सा इनके लड़की के पिताजी हैं, जो पहली वाली वाइफ है इनकी, उनके पिताजी हैं, इनका इच्छा मैं जानना चाहूँगा। थोड़ा सा आप इधर इधर आ जाइए तो, आइए वहीं रहिए। क्या नाम हुआ आपका?
विष्णुदेव ठाकुर।
कब पता चला कि ये सब घटना हमारे बच्चे के साथ हो गया?
हमको पता नहीं चला। ये छठ पूजा के बाद हम आए बोला कि जैसे ऐसे बात है तो आया।
छठ पूजा के बाद। तो फिर क्या क्या लग रहा है कि कितनी बच्ची है आपको?
तीन बच्चे हैं दो लड़का है।
अच्छा, ये बड़ी है क्या?
ये बड़ी है।
सबसे बड़ी है। जब ये घटना आप सुने तो आपको कैसा लगा, आपके मन में क्या आया, क्या करना चाहिए?
अब यहाँ के समाज ने जो करेगा वही होगा।
आपका क्या इच्छा है? ये तो गलत हुआ है, ये तो गलत हुआ है, सब लोग मान रहे हैं, गलत ऐसा नहीं होना चाहिए था। यदि हो गया फिर आगे आप क्या करना चाहेंगे?
हम क्या करेंगे? जो समाज कहेंगे वही होगा।
समाज ऐसा कहेगा करेंगे ना।
हाँ। हम्म।
और भी समाज के लोग हैं, इनसे मैं जानने का प्रयास करता हूं कि आखिर समाज क्या चाहता है। आ, कुछ लोग हैं पहले घटना के बारे में सुन के दंग रह गए, इनसे मैं बात करना चाहता हूं। क्या नाम हुआ सर आपका?
हम, मेरा नाम हुआ हरिराम यादव।
जी, तो सामाजिक लोग हैं आप लोग, क्या अब तक जो है क्या निर्णय हो पाया है?
हम तो सुनिए क्या यहाँ जो सब लोग बैठे हैं गलत क्या है लड़का वो ठेकेदारी करता है।
हम्म
ये लड़की मैं ले ले प्यार मोहब्बत करता था वहाँ और वो काम करती थी पहले से उससे, और उसको कहिए लड़का को हटा कर ले जाएगा।
हम्म
तीन बच्चा है, उसको पालन पोषण कैसे होगा? पहले लड़की रहेगी और लड़की को फिर वापस बंगलोर लेकर चले जाएगा।
हम्म
इसका भाई संजय तैयार है और संजय जी इसको लड़की को लेकर चले जाएगा बंगलोर।
हम्म किनका भाई?
लड़का का अभी संतोष संतोष का भाई संजय जी, संजय संजय भी इनकार क्या है कि हम लड़की को लेकर स्वेच्छा समझे आएंगे।
संतोष जी। अच्छा, और भी लोग हैं। बाबा आपका क्या नाम हुआ?
मेरा नाम गंगा प्रसाद साहनी हुआ।
क्या समाज क्या सोच रहा है इस विषय पर?
इस तरह का अगर घटना घटेगी तो हमारी समाज की मूल मूल्य ही खत्म हो जाएगा।
मूल्य को बचाना है, बचाने के लिए क्या करना चाहिए?
मूल्य को बचाना है। क्या करना चाहिए? क्योंकि जो विवाहित पत्नी है वही हमारी परिवार में रहेगी, बाकी वो बच्ची को अपनी बच्ची की तरह उसको पुनः अपने माता पिता के यहाँ भेजा जाए।
हम्म प्रशासन से बात हुई है?
प्रशासन से बात हुई है, प्रशासन आ रही है। हाँ।
प्रशासन से ही बात हुई है ना? सामाजिक जो लोग हैं, जो समाज की गूढ़ता को समझते हैं, उनका कहना है कि समाज इससे गंदा हो जाएगा। यदि इस घटना को माफ़ किया जाए तो आने वाले समय में भी ऐसी घटनाएं हो सकती है, तो इसलिए लड़की को वापस भेजने की बात कर रहे हैं। इसलिए मैं इस लड़का से पुनः मिलता हूँ। समाज तो अपना कह रहा है कि भाई आप लड़की को भेज दीजिए, क्या करेंगे आप?
हम नहीं भेजेंगे।
नहीं भेजिएगा?
नहीं।
समाज की बात नहीं मानना है, प्यार किए है ना?
नहीं। हाँ।
अच्छा, इसको निभाना है, है ना?
हाँ। हाँ।
कभी इनके माता पिता से बात हुआ आपका?
हाँ हुआ।
क्या बोल रहे हैं वो लोग?
बोला शादी कर लिया तो खुश रहो और क्या।
अच्छा, खुशी से रहो।
हाँ।
तो खुशी से कैसे रहिएगा? आपकी एक पत्नी ना खुश रहेगी।
तो रखने के लिए तो हम तैयार है ना, कम पैसे जो पैसे कमाएंगे बस पैसे काम करके पैसे करें ना, जो सुख मिले वो सर सारे चीज़ सारे चीज़ सुख मिलेगा, सारे चीज़ का कोई कमी नहीं रहेगा।
सिर्फ पैसा ही है जीवन में और कुछ नहीं है। सब कोई कमी प्यार में नहीं रहेगा, बराबर दोनों देखिएगा।
दोनों बराबर देखेंगे,
बाल बच्चा है, बड़ा हो गया
सभी को सभी को देखेंगे, शुरू से अंत तक हम यही बोल कर रहे हैं।
स, अच्छा एक चीज़ बताइए।
तीन लाख कथी कर्जा ये दू गो के छै चालीस हजार ओकर छै तीन लाख हो गेलै।
अच्छा ठीक ठीक है, इनकी अप, इनको अपनी बात आप लोग रखने दीजिए।
हैं
समाज आपके मम्मी, आपकी मम्मी भी बोल रही है कि नहीं ये जो बोलेगी और ये बोलती है कि नहीं रखने देंगे, कैसे इनको कैसे समझ आइएगा?
वो हम हम मरने के लिए तैयार हैं, हमको मार देगा कोई जिम्मेदार नहीं है।
कौन मारेगा?
जो भी मार देगा हम मरने के लिए तैयार, लेकिन हम इसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं।
अच्छा, मीन्स जीवन मीन्स इसी के साथ जीना है,
हाँ तो छो परवा तो हम नहीं देंगे।
नहीं मारने की कोई बात नहीं कर रहा है, जिंदगी आगे कैसे जिया जाए।
हाँ। नहीं नहीं, बार बार वो बोला धरती मुँह लगा देंगे, मार डालेंगे, तो वो भी हम तैयार हैं।
कौन बोल रहा है?
ये भी बोला जो मर जाओ, ये करो, मार देंगे, ये इन्हीं बोला जो धरती में मूड़ी लगा के मार देता हूँ मैं, ये हो जाता तो वो भी हम तैयार हैं,
अच्छा ठीक है, अ, समाज को गुस्सा आता है तो बोलता है।
वो हम तैयार हैं। हम देखिए, हम देखिए, हम तैयार हैं, हम इनको रखने के लिए, दोनों को रखने के लिए तैयार हैं।
मुझे एक बात मुझे एक बात बताइए, तो आपकी पत्नी को गुस्सा नहीं आएगा जो आप काम किए हैं, तो वो तो बोलेगी ना कि मारेंगे, तो गुस्सा में तो बोलेगी मारेंगे, तो क्या कीजिएगा?
गुस्सा आए आएगा तो कहाँ नहीं आएगा, कल में भी मार गुस्सा किया, मारबो किया तो क्या हम इसको कुछ बोलें? गुस्सा मारबो किया, गाली भी एक सप्ताह से हैं।
अच्छा, पत्नी पीटी भी है, पीटी है आपको?
हाँ नहीं उतना गुस्सा में हम भी अथी किया तो ऐसा मजाक में किया तो मेरे को मार बैठा, ऐसा बात नहीं है।
अच्छा अच्छा, तो आपने काम ही वैसा किया है कि कोई भी आपको पीटे, है ना?
दो को तो हाँ वो तो आए तो नहीं, गलती किया तभी तो अथी कर रहे हैं, कहाँ हम बोले जो नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम छोड़ नहीं सकते हैं।
आपको लगता है कि आप गलती किए हैं? आपको लग रहा है गलती किए हैं?
हाँ हाँ किए हैं,
शादी इनसे गलती से किए हैं कि नहीं किए हैं?
हाँ किए हैं, बहुत गलती किए हैं।
बहुत गलती नहीं करना चाहिए था, क्योंकि अपना आपका ज़िंदगी है, हैं?
हाँ नहीं। हम्म हाँ।
तो मुझे ये बताइए कि अब जो परिदृश्य उत्पन्न हुआ है, लोग ये कह रहे हैं, सामाजिक सामाजिक लोग ये कह रहे हैं, आपकी पत्नी जो पहले वाली है वो बोल रही है, आपकी माताजी बोल रही है कि इसको वापस भेज देना है, तो आपका क्या इस पर राय है?
हम्म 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 हम नहीं भेज नहीं भेजेंगे।
भेजिएगा वापस? और इनको रखना है, साथ में जीना है सबको ना, फिर पत्नी कैसे मनाइएगा?
हाँ रखना। हाँ हाँ। हैं?
हम्म?
पत्नी को हम मनाएंगे, हम पत्नी मनाते रहते हैं, आठ दिन से आए हैं, मनाते ना।
अच्छा, आठ दिन हो गया आए हुए, आठ दिन से ये बच्ची कहाँ रह रही थी?
हाँ आठ दिन हो गया आके, यहीं रह रहा है।
यहीं रह रही है।
हाँ
अच्छा, तो <clears throat> क्या लग रहा है कि सबको आप खुश करके रख पाएंगे?
हाँ रख रहे हैं।
रख लीजिएगा।
हाँ।
चलिए एक बार और मैं इनकी पत्नी से बात करता हूँ कि ये बोल रहे हैं कि सबको साथ यहीं रखेंगे, कि कोई भी कीमत पर मर जाएंगे लेकिन इस लड़की को वापस नहीं करेंगे। आप क्या कीजिएगा अब? हम्म? ये बोल रहे हैं कि यही या तो हमको मार दीजिए, है ना, लेकिन हम इसको भी साथ, इसका साथ नहीं छोड़ेंगे। फिर आप क्या कीजिएगा? साथ रहिएगा?
हम तो बोल रहे हैं वापस कर दीजिए, लेकिन वो मानबे नहीं करते हैं, क्या कर।
वो तो नहीं मानेंगे, वो तो बोल रहे हैं कि भाई, वो तो मान रहे हैं कि इनको हमको मार दो या फिर हम यही साथ में ही रहेंगे, जब तक जिएंगे तीनों आदमी साथ रहेंगे, आपको भी नहीं छोड़ रहे हैं। अच्छा, इनको छोड़ने का इरादा है क्या? इनको छोड़ने का इरादा है?
नहीं नहीं।
हाँ? इनको भी साथ रखना है।
गुस्सा हम बोल देते हैं तुम मर जाएगी तो मर जाएगी, लेकिन उसको नहीं छोड़ेंगे।
गुस्सा
हम्म, मतलब कि तुम मर जाओ लेकिन उसको नहीं छोड़ेंगे, ऐसा क्या बोलते हैं?
हाँ। नहीं।
अभी नहीं बोले, पहले बोले हैं, अभी नहीं बोले ये सब बात।
हाँ, अच्छा, मुझे एक बात बताइए, यदि आपकी सिस्टर के साथ ऐसा घटना होता आपको कैसा लगता?
हैं?
आपके सिस्टर के साथ ऐसा घटना हो जाता तो ये भी तो किसी की बहन है ना, तो उसको कैसा लगता, उसके पिताजी कैसा लगता होगा?
अब घट घटना होता तब न। हाँ। हमको ये सब टॉर्चर किया गया, हम इसीलिए हम इससे शादी कर लिए और कुछ नहीं।
अच्छा, आप अब बात आ रहा है खुल के, आपको कौन टॉर्चर किया?
हाँ। ये किया इनका बाप किया, उनका भाई किया, तीनों मिल के किया टॉर्चर।
अच्छा, अब अब टॉर्चर नहीं होगा क्या?
हाँ। हैं?
सुनिए मेरी बात।
आप टॉर्चर होगा तो आप सक रहेंगे, आप रहेंगे।
अच्छा, इसका मतलब ये भी हो सकता है ना,
हर वक्त कमा कमा के रुपया भी भेजते हैं, क्या मोबाइल गूगल से पैसा भेजते वो झूठ नहीं बोलेगा, जो बोलेगा तो पैसा नहीं भेजता वो झूठ बोलेगा। हैं?
आप हस्बैंड हैं, आप नहीं भेजेगा दूसरा को पैसा भेजेगा।
हैं? तो फिर काहे के लिए बोलता है जो तीन महीना से पैसा नहीं भेजता, तीन महीना से क्या खाया, क्या किस्ती भरा है, वो पूछिए। को क्यों कौन दिया है?
पूरा गाँव के लोग गाली करता है, पूरे गाँव के लोग पूछ लीजिए।
पूरा गाँव क्या कितना दो सप्ताह दो सप्ताह नहीं इनको लेके भागा तब दो सप्ताह गाली दिया है, नहीं तो हर सप्ताह बोलो पैसा आया कि नहीं आया है?
अच्छा, मुझे एक बात बताइए, आपकी भी तो बेटी है, है ना? बेटी है कि नहीं है?
हम्म।
आपके बेटी के साथ ऐसा घटना हुआ तो क्या कीजिएगा आप? उन उसी तरह इनकी भी बेटी है ना?
घटना होगा तब न हम वैसा अथी रखने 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 देंगे तब न। जब हम वो सब का जब ये अथी रहेगा तो थोड़ी चलने वाला है।
नहीं, जैसे आपकी बेटी है उसी तरह इनकी ये बेटी हुई हुई ना, तो इनको अभी कैसा लग रहा होगा बताइए आप?
हाँ। हम्म।
हाँ, अच्छा लग रहा होगा।
कैसा लग रहा?
और ऊपर से आप बोल रहे हैं हमको टॉर्चर करता था।
अच्छा तो नहीं लग रहा है
अच्छा, क्या अब शादी कर लेता अब टॉर्चर कोई नहीं करेगा आपको, कोई तंग नहीं करेगा?
न। आप तो आप टॉर्चर करेगा बर्दाश्त करेंगे, आप गलती किए तो टॉर्चर करेगा बर्दाश्त करेंगे।
टॉर्चर करेगा भगा। अच्छा, पहले बर्दाश्त नहीं होता था।
पहले नहीं गलती कर रहे तो नहीं बर्दाश्त हो रहा।
अच्छा,
कमा कमा के पैसा देते हुए पे बोलता छोरी बाजी मुराया, पचास पचास हजार छोरी बाजी मुराया, बीस बीस हजार छोरी बाजी दिया, तो इधर क्या दिया है?
नहीं वो तो वो बात सत्य हो गया ना, आप तो वाकई में लड़की को लेके आ गए।
हाँ तो हो गया तो इसीलिए तो कर दिए, इसीलिए सत कर दिए, इसीलिए सत कर दिए।
अच्छा, वो गुस्सा में सत्य कर दिए, मतलब गुस्सा में प्यार हो गया,
हाँ हाँ जब हम छोड़िए छोड़िए जब हम रुपया दे रहे हैं तो सत कर देते हैं। हाँ हाँ।
गुस्सा में प्यार कर लिए। एक प्यार प्यार से होता और यहाँ गुस्सा में प्यार की बात कर रहे हैं। थोड़ा आप मुझे बताइए कि आपने जो किया है अच्छा किया है? ये घर तो अब बिख-, बिखर रहा है ना, माँ बाप बेट ना पिताजी, ये ना पिताजी की बात सुन रहे हैं, ना माँ की बात सुन रहे हैं, ना पत्नी की बात सुन रहे हैं। आपको कैसा लग रहा है यहाँ?
मैं मानती हूँ कि एक औरत हो कि दूसरी औरत की ज़िंदगी बर्बाद की, लेकिन अब मैंने उनसे प्यार करके आई हूँ। मैं बोल रही हूँ कि हम दोनों साथ में मिल के रहेंगे। हम्म, मुझे कोई दिक्कत नहीं। अब की हूँ गलती, बहुत बड़ी गलती की।
अच्छा, गलती की है कि नहीं की है? गलती की है ना?
हाँ।
इनका चेहरा देखें कितना रो रहे हैं सुबह से, और आप भी रो रहे हैं।
हाँ।
हाँ, शादी लोग खुशी से करता है, ढोल बजा बजता सब खुश रहता है, और आप शादी किए तो यहाँ सब बैठ के रो रहा है। हम्म? आपको क्या लगता था कि ये लड़का जो है, ये पहली पत्नी है, तीन तीन बच्चे हैं, ये आपकी ज़िंदगी को संभाल पाएगा?
हाँ, लगता था।
लगता था। अभी क्या लग रहा है यहाँ आने के बाद? गांव में आए हैं, अब क्या लग रहा है आपको? माहौल कैसा लग रहा है? अच्छा मन, मन लग रहा है यहाँ पे, मजा आ रहा है? हाँ?
स्थिति इतनी गंभीर दिख रही है। ये लड़की है नेपाल की बताई जाती है, बेंगलोर में काम करती थी। उसने प्रेम विवाह किया इनसे, संतोष जी इनका नाम है। और उनकी पहली, संतोष जी की पहली पत्नी यहाँ बैठी हुई है। दो दो बच-, तीन तीन बच्चे हैं, दो छोटे हैं, एक बड़ी लड़की है। इनकी माता जी यहाँ पे हैं। ये बेंगलोर से यहाँ आ गई है इनके घर, ये रहने की बात कर रही है। इनके माता पिता जी यहाँ पे नहीं आए। अच्छा, आपके माता पिता जी यहाँ आ सकते हैं क्या? यहाँ आएंगे कभी?
नहीं।
नहीं आएंगे। तो माता पिता से आप म-, बात किए हैं कभी? यहाँ के लोग माता पिता से बात किए हैं? कोई नहीं। नंबर नहीं है मोबाइल का?
है, लेकिन बात करना नहीं चाहते वो लोग।
कौन नहीं बात करना चाहते हैं?
वो लोग ही।
क्यों नहीं बात करेंगे? उनकी बेटी कहीं है तो उनसे बात नहीं करेंगे लोग। आप, आप सही बोल रहे हैं कि आपका घर नेपाल में है?
हाँ, नेपाल।
नेपाल में कहाँ है बताइए?
धनगढ़ी।
हाँ, धनगढ़ी सुखर।
धनगढ़ी सुखड़। हम्म।
मोबाइल नंबर कोई, मोबाइल नंबर है?
हाँ।
मोबाइल नंबर दीजिएगा, बात होगी, ठीक है। आप सही बोल रहे हैं कि गलत बोल रहे हैं ये भी जानना जरूरी होगा, क्योंकि बाहर की जो बात होती है और जब तक आप वास्तविकता को नहीं समझेंगे बातें समझ में नहीं आएगी। और यहाँ पे, अ, प्रशासन के भी लोग बस आने वाले हैं, वो लोग भी इसको सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। और भी लोग हैं यहाँ से, इनसे मैं बात कर रहा हूँ, बात करने का प्रयास करता हूँ। जी
अवैध है, अवैध है,
कानूनी प्रक्रिया के शादी अवैध है, पहली पत्नी रहते हुए शादी नहीं कर पाएगा।
कितना है?
पहली पत्नी रहते हुए शादी नहीं करेगा, कानूनी प्रक्रिया।
वो तो कानूनी प्रक्रिया के तरह तहत अवैध है ना। कानूनी प्रक्रिया में भी आप जाएंगे, पहली पत्नी से पूछ के परमिशन लेके ही दूसरी शादी किया जा सकता है। पत्नी ने परमिशन दिया नहीं, इन्होंने शादी कर लिया, प्रेम विवाह कर लिया। कानूनी पेंच भी इसमें होगा, कितना पेंच है कितना अवैध है, यह प्रशासन के लोग आ रहे हैं, इस बात का, अ, पड़ताल करेंगे। और सामाजिक रूप से भी अवैध माना जाएगा। अ, कितना प्रेम जो इनका है, अ, प्रेम प्रसंग कितना सच्चा है, कितना अच्छा है, अच्छा है कि नहीं है, यह तो वक्त ही बताएगा। और आप दर्शक अपने अपने हिसाब से भी इस बात को समझने का प्रयास करेंगे। और भी कुछ महिलाएं हैं, अ, सामाजिक महिलाएं हैं, इनसे मैं जानने का प्रयास करूंगा। क्या नाम है चाची आपका?
राजकुमारी देवी।
तो क्या लग रहा है कि ये घटना जो पूरा घटा आपके समाज में, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
अच्छा नहीं लगते हैं।
अच्छा नहीं लगा?
नहीं।
तो इन लोग को, ये लोग जो बोल रही है जिस तरह से कि नहीं हम भी रहेंगे, ये भी बोल रही है कि नहीं रहने देंगे, तो आगे क्या लगता है क्या होने वाला है?
आगा आगा ने जे वो जाएंगे या ये रहेंगे।
अच्छा, ये इसको जाना पड़ेगा। आ, इसके पिताजी भी अभी तक जो है ना संपर्क करने का प्रयास किए हैं, इस पर क्या कहेंगे?
पिताजी के न कहते हैं कि जो वो लड़की जाएंगे, हमार लड़की यहाँ रहेंगे।
अच्छा,
हाँ।
सब लोग चाहते हैं कि ये लड़की वापस चले जाए और जो पहली वाली पत्नी है उसी को रहने का अधिकार मिलना चाहिए। इसी बात पर और भी लोगों से बात करेंगे। तो कुछ लोग हैं, अ, इनसे भी बात करने का प्रयास करूंगा। बहुत भीड़ है यहाँ पे, थोड़ा सा क्या लग रहा है आप लोग को कि किसको यहाँ पे रहना चाहिए?
हमको हिसाब तो रहना चाहिए पहली पत्नी।
पहली पत्नी रहना चाहिए ना,
हाँ पहली पत्नी रहना चाहिए हमको हिसाब से।
फिर इस लड़की का क्या होगा?
इस लड़की को क्या होगा, लड़की समझेगा, लड़की को मालूम नहीं था जो उसको हुआ है कि नहीं हुआ है।
अवैध शादी है।
यह अब शादी हो गया और लड़की समझेगा या लड़का समझ के लड़की को अपना प्रबंध करेगा, क्या करेगा नहीं करेगा सो।
हाँ, आप लोग का क्या विचार है?
वही विचार है जो पहली पत्नी है उनको रहना चाहिए यहाँ और जो बाद में अभी जो किया अवैध शादी उनको वापस किया जाए।
उनको रहने का अधिकार होना चाहिए। हाँ, उनको वापस किया जाए। आप लोग?
वही है।
हाँ, सब लोग चाह रहे हैं कि जो अवैध शादी किए हैं, प्रेम से प्रसंग किए हैं पहली पत्नी के रहते हुए, उनको वापस भेज दिया जाए।
हाँ।
यही यहाँ तब तक जो है उभर के सामने आ रहा है। सभी लोग आपके खिलाफ में है, क्या कहिएगा? कोई नहीं चाहता कि यहाँ रहे ये।
खिल नहीं चाहता तो इसको दिक्कत नहीं, लेकिन हम रखेंगे साथ में।
थोड़ा लगाइए तो फोन, आप लगाइए तो। आपको रखना है।
हाँ।
आ, सब लोग बोल रहे हैं नहीं उचित ये होता है कि इनको आप वापस।
सब लोग सब लोग नहीं न खिलाएगा, सब लोग नहीं न खिलाएगा। तीन गो लोग बच्चा के हम नहीं देखबै, हम नहीं देखबै, सबके देखबै, सबके देखबै, वो हम नहीं देखबै। हम सब लोग हमें भूखल रहबै, हमरा सब लोग नहीं खाइ लए दिया लेतै। अच्छा दू दिना भूखल रहलियै तऽ भूखल रहलियै तऽ खाइ लए नहीं देलकै लए कऽ, ठीक।
थोड़ा इधर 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 देखिए, थोड़ा इधर देख के बताइए,
हमें सब लोग के क्या, हम हमें बियाह कर लिए, हम नहीं रखबै। हैं? हाँ बियाह कर लिए तऽ की?
आपको रखना है ना।
हैं? हाँ
एक को दुख में रख के एक को सुख में कैसे रखिएगा?
सुख के दोनों में रखेंगे।
दोनों सुख में रहेगा।
हाँ
वो तो बोल रही है कि भाई हम नहीं चाहते हैं कि ये रहे।
अब ये अभी अभी गांव वाला नहीं बोला तो हम उसमें नहीं मान सकते।
आपकी पत्नी भी तो नहीं बोल रही है।
नहीं बोला तभी उनको दिल में चोट है तो कैसे बोलेंगे। समय आला पर सब सब सही है, सब हो जाएगा, समय में सब हो जाएगा।
बाद में आपको उम्मीद है कि वो बाद में बोलेगी,
अभी साथ में एक साथ नहीं रख सकते हैं, लेकिन सब हो जाएगा। हम तो वो इनको साथ में रखेंगे, महीना में पंद्रह बीस हज़ार का महीना देंगे, छः महीना में इनके पास आएंगे।
फिर कहाँ रखिएगा इनको?
जब ये मानेगा जहाँ उनको भी साथ में लेकर आओ, इधर रहेंगे तो इनको भी आके साथ में छोड़ देंगे। हैं?
जितना आसानी से आप सोच रहे हैं उतना आसानी से आप सबको कितना कमाते हैं आप?
हैं? कितना कितना तीस हज़ार महीना कमाते हैं राजमिस्त्री का।
कितना कमाते हैं? क्या काम करते हैं? राजमिस्त्री में तीस हजार का महीना कमा लेते हैं,
जी, डेढ़ हाजिरी डेढ़ हाजिरी मारेंगे, बारह बारह सौ का डेली होगा।
बारह सौ डेली होता है, उसी में दोनों को रख लीजिएगा।
हाँ हाँ।
ठीक है, इनके तेवर को देख के ऐसा लगता है कि इनके अंदर एक जुनून सवार हो चुका है।